हेलो अर्वन वेल्कम दो चैनल तो इस वीडियो में बहुत ही ब्रीफ में हम पढ़ेंगे जिसके डीटेल वीडियो होगी जली अप्रोड जाएगी तो आप चैनल पर नहीं है अब तरह ही सब्सक्राइब किया है चलिए चलिए हम स्टार्ट करते हैं तो बेसिकली हमें कुछ पॉइंगे उससे बाद में जो बागी असुस्टेटर पॉइंट से वह दिखेंगे तो इसका बेसिक फीचर से आफ करें ट्रिक है या बेसिक पॉइंट से बताओं चाहिए वह है फ्लैक्स एफ लेजी एस एफ स्टांड फॉंक्शनली अब इसका मतलब क्या है आको बताओं हरी चुप एसम्थेटे ग्यांगली उने उसके दो कॉंपनेंट होते हैं जैफिए दो नर्व साथे दो कॉंपनेंट एक होता है फॉंक्शनल कॉंपनेंट जैसे आपको एक्जांपल समझाओं सब्सक्राइब यहां पर मांटेन है जो है जो बंद रही है इंडिया आ इंडिया है और यहां पर नेपाल में तो फॉंक्शनल को इसका पूहरा है इंडिया में पर इसको फॉरास आफिक हम बोलते हैं चाह इंडिया यह ऩाई पर फंचिनली गेंगल में यही फीचर आते हैं, functional relation होता है कि किस से ही, जो इसका river का source, यानि कि पानी जैसे में, वैसे में nerves जो आ रही है, nerves कहां से आ रही है, जो अंदर nerves के अंदर आप जानते हैं, बहुत सारे आपर fibers होते हैं, तो nerve fibers कहां से उचिनेट कर रहे हैं, तो functioning they are related to the facial nerve and topographically, यान next है इसका L, L is the largest parasympathetic ganglion, largest parasympathetic ganglion, तो taigopentine ganglion का है, largest parasympathetic ganglion है, तो बहुत सारे parasympathetic ganglion है, तो बहुत सारे parasympathetic ganglion है, पहले बता चुका है, जो से otic taigopentine, और बाकी दो, और तो इनमें से सबसे बढ़ा कुम सा है, taigopentine ganglion, A stands for, it acts as relay center, relay center for fibers, अब जो fibers होते हैं, यह कहां का supply करते हैं, देखिए, बहुत ही simple है, L और M, lacrymine gland, और mucos gland, ठीक, अब mucos gland कहां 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 के, LM, NOP, ठीक है, NO4 nose, pharynx, paranasal sinus, paranasal sinus, ठीक है, यहां supply कहां कहां है, LM, NOP, ठीक है, mucos gland, nose, pharynx, palate, paranasal sinus, ठीक हो गया, इसका basic कहां साहां supply करते हैं, जी, यह मतलब इसे हम ganglion of hay fever ही बहुतते हैं, ganglion of hay fever, अब इसका मतलब क्या है, suppose कोई allergic condition है, जैसे cold या hay fever होता है, उसमें जो tecropan fossa होता है, उसमें जो tecropan ganglion होगा, वहाँ पर इसी irritation, इसी nerve की irritation होगी, उससे allergic symptoms आते हैं, जैसे कि hypersecretion of mucos in the nose, pharynx palant or palanderous sinuses, तो यह feature होता है, इसका hay fever में, next, ऐसे का मतलब क्या होजएगा, इसका जो size होता है, यह होता है, head of small pin, head of small pin, या फिर पिन head size भी हो सकते है, head of small pin, next इसका point location, तो बहुत ही quickly दिखने वाले हैं, next is a location, कहाँ पर होता है, हिन्नामी इसका terigopalentine ganglion होना है, deep relation, tag open forsa के exact genot नहीं है, वो चलने पर already uploaded है, आप हम जाएगे check out कर सकते है, next, इक point जो है, इसके suspended from the maxilline nerve by two roots, suppose maxilline nerve है, इसे दो root निकलती है, और इसी से terigopalentine ganglion, तो this is the terigopalentine ganglion, next is the relation, तो relation trick बहुत simple है, आपको इसका या रहता है, तो कैनाल SPM, SPM में PSM, perpendicular plate of palatine, spinopalentine for armen, और maxilline nerve, तो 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 आपको रिलेक्शन में कीछ रिकाब लेते हैं, behind में कहाई से पीछे कह है, tag on canal, front, perpendicular plate of palatine, media relation कहा है, spinopalentine for armen, above कहा है maxilline nerve, अब उताया था, लोकिशन में यह अपर पार्ट में लोकिड होता है और किसे सस्पेंडेड होता है में से सस्पेंडेड होता है तो आपको सबसे पहले क्या बनाना है तो यहां पर ऐसे में नर्व के अधिक अधिक वह जाएगा ठीक है अब बाकि इसको करना है एक एनिमल के फिर्श से तरह लेना है तो इसे एनिमल के कितने होने चार होने एक दो तीन चाहर तुसरे पूरे सर से चार होन निकलते हैं फिसकी बॉड़ी आती है तो दूसरे स्टे इसे बॉड़ी आ रहे है और यह इसके फ्रंट बना रहे है ठीक है फ्रंट लेग में इसके अपर एक ऐसे रांड़े स्ट्क्चर एक लेग में और बाकि से बॉड़ी कैसे आ रहे है यहां से इसकी बॉड़ी आ रहे है दूसरी पार इसका पूरा नेक इतना बड़ा इसे ब पे एक पाइप है कि इसको हमने ऐसे टाई किया हुआ है बस इतना हो गया बस आपको इसे लेबिलिंग करेंगे सब से सिंप्लिफाइड डायराम है तो यह फ्रंट लेग है एनिमल को फ्रंट लेग है एक है सुपीरियर सलाइवेटरी सब्सक्राइब कर नृक्तistä चुंपी है तो से जबेंगे इसे हम बोलते हैं दीप यह थी मिलों में धीक कर सुपर्फिशल नाम गर्रेटर सुपर्फिशल प्रेटर्विशल तो यह यहां से यह यह कंगे इस नाम में यह इस प्कॉण तॉर्हिक सेगमेंट का टीवन पार्ट से आ रहा है और इस इन बैके की स्ट्रक्टर्ड था इन टैनल्फ के अट्री तो टीवन से जो फाइबर साते है थो इंट्र्फिर बनाते हैं प्लैक्स प्लैक्स प्लैक्से लिधर को सीचानल निकल रहा है भादम सबसे डीप अब इसे ओरूल और जो नर्व जोने ओर रहें तो जोन बनाते हैं से मोलते हैं यह खुदी जो नाम है नर्व टेरीगोट कैनाल नर्व टेरिगोट कैना थिक यह फिर पाइंगी नेक्स्ट तुर ब्रांचिस आएंगे यह अपना पररां रहा है यहां से कर है डिया है एक पर यहां पर रीले करेंगे हम पर रुट रण्च बाखी जो हो जाएंगी पहले टाइंग और चौथा यह फेरेंजिल चाब रांचे से आपको पता होने चाहिए और कुछ सेंसरी कॉंपोने यहां पर मेंग जाता है तो रूट सी बात किया है इसमें कौन-कौन से होगे मोटर रूट या पैरस्मिथाटिक रूट हो गया यह कहां से रूट होता है सुपरफिशल स्लाइवेटी नुक्लियस से बाकि नहीं करेंगा इंटर्नल्ट आठ्री जो है कि तुम आता है मेज़े नर्व के था है टेक शांगी इसको में आपकों से बात कि अपने लिए यहां पर नेजल पालंटाइनग जन्सुएं फोसा ऑप नाम कभी पूच्छे ले जाते हैं तो ऑबितर ब्रांच कहां वहां और बिटल फिशर से क्योंकि इसको भी ऊपर जाना है तो इन फीटर से निकल कर यह ऊपर जाएगी नेक्स टेपर रांच इसके थो जाएंगी इसके दो पार्ट हो जाते हैं एक होता है लेसर प्रेंटाइं नर्फ और दूसा आफ ग्रेटर प्रेंटाइं नर्फ तो इसे रिस प्रेंटो वह जाने के थुरू इस फैरेंग्स में यानि नेजो फैरेंग्स में एंटर करता है तो बहुत ही क्विक में हमने टेव पेंटाइन के लिए खतम किया तो आप वीडियो पसंद आता है प्रेसे लाइक बटन इंडू से सब्सक्राइब चैनल थैक्स वौचिंग